जोड़ के साहचर्य नियम, यानी कि commutative law of addition का प्रयोग करके व्यंजक, यानी कि एक्सप्रेशन पांच जमा आठ जमा पांच को अलग अलग तरीके से लिखें और फिर इनका जोड़ करें। जोड़ के साहचर्य नियम, यानी कि commutative law of addition का मतलब है कि अगर आप कई संख्याओं को आपस में जोड़ रहे हों तो आप इन्हें किसी भी क्रम में लिखकर जोड़ सकते हैं। हम पांच जमा आठ जमा पांच लिखकर इसे जोड़ सकते हैं, या हम क्रम बदलकर इसे पांच जमा पांच जमा आठ लिख सकते हैं, या हम इसे आठ जमा पांच जमा पांच के क्रम में भी लिखकर जोड़ सकते हैं। इन तीनों को जोड़ने पर उत्तर एक ही रहेगा। अगर मैं पांच में आठ जोड़कर फिर उसमें पांच जोड़ूं तो उत्तर वही रहेगा जो पांच में पांच जोड़कर और फिर उसमें आठ जोड़कर मिलेगा। आप सभी विकल्पों को हल कर सकते हैं और उत्तर एक ही रहेगा। हमें संख्याओं को अलग-अलग क्रम में लिखने के बाद इनका जोड़ करना है। इनमें सबसे आसान है पांच जमा पांच जमा आठ, क्योंकि पांच और पांच को जोड़ना आसान होता है, इसलिए हम इस व्यंजक या एक्सप्रेशन को पहले जोड़ लेते हैं। पांच जमा पांच हुए दस और इसमें आठ जोड़ने पर उत्तर होगा अठारह। अब हम इन दो व्यंजकों यानी कि एक्सप्रेशंस को भी जोड़ लेते हैं। पांच जमा आठ हुए तेरह और तेरह जमा पांच भी अठारह होते हैं। इसका उत्तर भी अठारह है। अब हम नीचे वाले एक्सप्रेशन को देखते हैं। आठ जमा पांच हुए तेरह, तेरह जमा पांच भी अठारह होते हैं। हमने देखा कि क्रम बदलने से उत्तर में कोई बदलाव नहीं आया और यही जोड़ का साहचर्य नियम यानी कि commutative law of addition है।